हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ मेथी के कटलेट। तो देखिए, आप देख सकते हैं कितने अच्छे हमारे ये मेथी के कटलेट बनकर के तैयार हैं फ्रेंड। और सर्दियों के मौसम में मेथी खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है, तो मेथी का नाश्ता आप ज़रूर बनाइएगा और ये बच्चे भी खाने में बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। तो देखिए कितने अच्छे हमारे ये मेथी के कटलेट बन करके तैयार हैं और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। तो देखिए, आप देख सकते हैं कितने क्रिस्पी हमारे ये बनकर के तैयार हैं। तो चलिए फ्रेंड, इनको हम बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए, मेथी के कटलेट बनाने के लिए मैंने यहाँ पर मेथी ली है। तो मेथी को मैंने अच्छे से धुल लिया है, धुल करके साफ़ कर लिया है और साफ़ करने के बाद इसमें जो मोटी मोटी डंडी होती हैं उनको हम हटा देंगे और सभी को हम हाथों से तोड़ करके इनको हम अलग कर लेंगे पत्तियों को। अगर आप चाहें तो इसको काट भी सकते हैं, लेकिन आपको महीन नहीं काटना है, बड़े बड़े पीस में हम इसको काट करके तैयार करेंगे। तो देखिए, मेथी यहाँ पर मैंने तैयार कर ली है और ये मैंने थोड़े से लिए हैं पोहे। पोहे जो हम रो, रोज़ यूज करते हैं घर में, वही हमारे ये पोहे हैं। तो पोहे में पानी डाल के हम अच्छे से पोहे को साफ़ कर लेंगे। तो देखिए, मैंने यहाँ पर पानी डाल के और पोहे को अच्छे से धो लिया है, साफ़ कर लिया है। तो इनको भी रखेंगे हम साइड में। और ये देखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ पर लिया है एक इंच का अदरक का टुकड़ा और सात आठ कलियाँ ली हैं मैंने लहसुन की और दो ली हैं मैंने स्वाद अनुसार हरी मिर्च। ये इन सभी को हम मिक्सी के जार में डाल के दरदरा पीसेंगे, महीन नहीं पीसना है। तो देखिए, मैं यहाँ पर सभी को मिक्सी के जार में काट के डाल दूँगी। अदरक, मिर्ची सभी को इसी में डालेंगे, लहसुन को। और चौथाई चम्मच इसमें मैं डालूँगी जीरा और आधा चम्मच इसमें मैं डालूँगी सौंफ और डाल के इसको मैं दरदरा पीस लूँगी। तो देखिए, मैंने यहाँ पर इसको दरदरा पीस लिया है, ये भी हमारा बन करके तैयार है। तो ये देखिए फ्रेंड, मेथी जो भी मैंने साफ़ करके रखी थी इसको, मेथी इसी में हम डालेंगे पोहे जो भी मैंने धोए थे। और आप देख सकते हैं कि पोहा कितने अच्छे से फूल गया है, एकदम से मुलायम ये हमारा पोहा हो गया है। तो इसको भी हम डालेंगे। मैं इसमें डालूंगी बड़े बड़े पीस में कटा हुआ प्याज। प्याज आपको लंबे लंबे पीस में काट लेना है, बिल्कुल पतला। तो देखिए, इसको भी मैंने डाल दिया है। अब मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच रवा सूजी। आप चाहें तो इसमें चावल का आटा भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा मैं इसमें डालूंगी बेसन। बेसन आपको कम से कम डालना है, जितना कम आप बेसन डालेंगे उतनी ही आपकी मेथी की कटलेट टेस्टी बनेंगे। और अब अब जो हमने मसाले पीस के रखे थे वो भी हम इसी में डाल देंगे। और चौथाई चम्मच इसमें मैं डालूंगी हींग, चौथाई चम्मच डालूंगी हल्दी पाउडर, इसमें डालूंगी स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर। तो मैं यहाँ पे आधी आधी चम्मच डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर। चौथाई चम्मच, आधा चम्मच इसमें डालूंगी गरम मसाला। गरम मसाला ऑप्शनल है, अगर आप खाना पसंद करते हो तो डालें, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। स्वाद अनुसार डालूंगी नमक और सभी को डाल के अच्छे से हम मिला लेंगे। मिलाते समय आपको पानी का इस्तेमाल नहीं करना है और अच्छे से हम इसमें मिला लेंगे।
तो देखिए, अच्छे से मैंने मिला लिया है और मुझे बिल्कुल भी पानी की ज़रूरत नहीं पड़ी इसमें। मैंने कोशिश की है कि बेसन कम से कम डालूं तो मैंने यहाँ पर एक ही चम्मच बेसन डाला है। तो बेसन आप कम डालने की कोशिश कीजिए। और ये देखिए, अच्छे से ये बनकर के डो हमारा तैयार है नाश्ते का। तो चलिए अब हम इसके बना लेते हैं कटलेट। तो हाथों में हल्का सा तेल लगा के और हम इसका नाश्ता बनाएँगे। तो मैंने हाथों को अच्छे से चिकना कर लिया है। मैं थोड़ा थोड़ा लेके इसकी कटलेट बनाऊँगी गोल गोल इसकी टिक्की बनाऊँगी। और इस तरीके से मैं टिक्कियाँ बना लूँगी सभी की। ज़्यादा मोटी नहीं बनाना है। हम इसको मीडियम बनाएँगे, ना ज़्यादा पतला करना है, ना ज़्यादा मोटा करना है। और ऐसे ही हम सभी को बना करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, आप देख सकते हैं कि सभी कटलेट हमारे बन करके तैयार हैं। तो चलिए फ्रेंड, इनको अब हम कर लेते हैं फ्राई। तो देखिए मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा तेल गर्म होने के लिए रख दिया था और तेल हमारा अच्छे से गर्म भी हो गया है। तो चलिए अब इसी में कर लेती हूँ मैं फ्राई। आप चाहें तो इनको सेलो फ्राई भी कर सकते हैं। वो भी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो आप दोनों तरह से इसको फ्राई कर सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर पलट करके और इनको दोनों साइड से अच्छे से मैं फ्राई कर लूँगी। तो देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है और कटलेट हमारे बिल्कुल बन करके तैयार है और मेथी के कटलेट खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो सर्दियों में आप बदल बदल के methi ka nashta बना सकते हैं और ये हेल्दी भी हैं और टेस्टी भी हैं, बच्चे भी इसको खाना पसंद करते हैं। तो इनको आप ज़रूर बनाइएगा और ऐसी नई नई रेसिपी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों। तो ये देखिए methi ka nashta बन करके तैयार है, मेथी के कटलेट बन करके बिल्कुल तैयार है और आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा इनमें कलर आ गया है। तो चलिए अब हम सभी को इसी तरीके से फ्राई कर लेते हैं, सेक लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, कटलेट हमारे बन करके तैयार है मेथी के। आप इसे किसी भी चटनी या सॉस के साथ खा सकते हैं और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो देखिए फ्रेंड, मैं आपको दिखाती हूँ कितने क्रिस्पी हमारे ये बन करके तैयार हैं और इसे बने हुए थोड़ा सा टाइम भी हो गया है और फिर भी आप देख सकती हैं कि कितनी क्रिस्पी हैं ये। और आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ कितना अच्छा बना है। तो देखिए फ्रेंड, अंदर से भी कितना अच्छा हमारा ये कटलेट बन करके तैयार है। तो आप भी फ्रेंड इसको ज़रूर बनाइएगा। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो चलिए फ्रेंड, न्यू रेसिपी के साथ आप लोगों से फिर मिलेंगे। Thank you friend.